लेकिन जब मनोच सरयां पर आए ना तो हमारे लिए भी बहुत सारी सुविदाई उत्पन होई हैं और हमें कुछ भी जाने के लिए सोचना नहीं पड़ता वैसे भी विद्धार थी जीवन को सिख्षाश जादा और क्या चाहिए और वो सब दूर से आने वाले बच्चों को सभी सुविदाई मिल रहे हमारी यहीं बहुत है उन्होंने तीन दीन कोचिंग्स वगेरा खोली है हमारे बच्चों के लिए बहुत कुछ किया है इसके पहले क्यों नहीं था? इससे पहले यह तो अब जो सरकार थी गयलो सरकार थी उसके कुछ कारण ही होँगे जो हमारे ख्यतडी विदान सबा में कुछ काम ने करिवा सके क्या लगता है यहां पर ख्यतडी में अभी फिर से कोन आएगा? वह म ρेंसम अच्छा। आपके इस विधानसबा में कॉंग्रेस के एक सरकार जहां पर रही इसके विधायक रेक उन्होंने कुछ काम किया है कुछ नहीं कुछ नहीं दुरवाया अभी गुमरियाजी के तरफ से क्या हो रहा है यहां पर तीन-तीन कोचिंग खुल रहे हैं खेतली के अंदर हम सब बच् समाच पार्टिक राष्टे देश बैन मावति के यहां पर एक बड़ी रेली होई यहां पर खेतली विधानसबा में जिस प्रकार मनुज गुमरिया जो प्रत्याची है यहां पर आप मेरे पीछे देख पर है तमाम जो महिला वर्ग है तमाम जो बच्चिया है लड़किया ह एजुकेशन करने वाली है निली साडियों में है तमाम तरिके से बबासाप के और बहुजन समाच पार्टिक गमचो और तमान टोपियों के अंदर में है जाने के समदेंगे बात्चीत करने कोशिच करेंगे क्या कुछ इनका कहना है क्या कहना चाहेंगी क्या नामें बताई देवीश कहां से है आप लो खेतरी से क्या कारण है यहां पर इस कारेक्रम में आना मनोज गुमर्या के समर्थन में गुमर्या जी सर के लिए ही आया है क्या करन मानते हैं क्या पढ़ाई करें वह बता है अच्छा आपके इस विधान सभा में कॉंग्रेस के एक सरकार जहां पर रही इसके विधायक रहे उन्होंने कुछ काम किया है कुछ नहीं कुछ नहीं करवाया बच्चों के लिए कुछ नहीं गुरॉआ अभी घुमर्या जी आपके कोचिंग खुली कितना और बढ़ सकती है यह और भी जच्छाइदा पड़े गी और यहां प्र बढ़ेंगी और यहां पर यहां पर सारी सवीदा के लिए यहां पर जो बच्ची ओक लेकर लड़िकियों को लेकर तबांब आरता देखने को मिलती है तो तो मैं आपको भी को है प्धित ऑफ करने मैं ठहर दूश्व करने लग गई इसके पहले कियो नहीं हो अब फिक पहले एघ्यालोड कर्ण कैने में में जो कम इसके कश घास और सूर्म कि सेंड़ tapping सपड़ा कोई सुविदाय उत्पन होई है और हमें कुछ भी आप जाने के लिए सौचना नहीं पड़ता है क्या लगता है यहां पर खेतडी में फिर से कौन आएगा क्या नाम है अपका क्या पड़ते हैं दिल्ली पुलिस के तैले कर रहे हैं कितनी सुरक्षा मैसुस कर रहे हैं राजस्था तो अभी घुमरिया जी यहां पर जो काम कर रहे हैं आपको पसंदार है हां बहुत ज्यादा यह और आप कहां से क्या नाम है साक्षिशनी क्या पड़ते हैं बेस्टेशी की तैयरी क्या लगता है आगे जो जिस तरीके से कंग्रेस की सरकार चल रही है रोजगार की उन्होंने तीन-तीन कोचिंग स्वगेरा खुली है हमारे बच्चों के लिए बहुत कुछ किया है तो यह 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 तमाम तरीके से हम बाचित कर रहे हैं जी सर यह जो चल रहा है तीनों विधान से यह जिस तीन कोचिंग आपके पूरे छेत्र के अंदर में जी सर, कितने समय से, मैं डेट साल से हूँ, क्या-क्या सुविधा है, क्या कुछ हो रहा है कोचिंग में, किस तरीके से सब एजुकेशन सिस्टम चल रहा है, या जैपूर की फैकल्टितिक आई हो है हमारे पास, और कोचिंग में सर, ऐसी लगा रखिये बच्चों के लिए, औ आँचिंग व्यवस्ता शांदार है, और उसी के देख रहरे के ये पांच कोचिंगों की उन्होंने गोशना किया, कि पूरे विदान सभा चेतर में पांच कोचिंगे खोली जाएगे, प्राचिंकाल की आप गर्मेंट सरकार की बात करते हो, जो कांग्रेश सरकार की थी, त ना तो कोई छिकित्सा मेडिकल को ले जाइए है, ना ही कोई इंजिनियरिंग को ले जाइए. National Highway, State Highway, जो था इसे, National Highway कर दिया है, State Highway पर आप जाकर कर के देखो. State Highway की हालत यह है, कि आगर आपको 35 किलोमेटर चलना है, तो आपको 2 कुलोमेटर शलना है, लोगों के विकास के लिए तो खेतरी के लोगों को विकास चाहिए ना यहां पर कोई पर मनोज गुमरिया की सरकार बने की और यहां पर विदायक पर तैसी मनोज गुमरिया भारी बहुत से जितकर के विदान सभा में पहुंसे हैं। जितने जाग रूप नहीं थे जो काफी बच्चों को सिक्षिक नहीं कर पाई। गरगर जो नोकरी है वो इसी चेतर से आये क्योंकि काफी लोग जो है वो ग्रामेंट चेतर से जुड़ेवे हैं। वो सकता आर्थी की स्थिति से भी ही जूज रही हैं। वो नहीं पहुंच पा रहे हैं सिक्ष्या के चेतर में। बाकी नेताओं ने यहां पर सिक्ष्या एजूकिसन के रूप में इतना परिवर्तन नहीं लाया है। मनोज गुमरिया के लिए जरूर अपने वोट का समर्तन जरूर। तो एक बड़ी अपील है और यह अपील कहिने के लगातार तमाम लोग कर रहे है कि कैसा एक बड़ा परिवर्तन खास्तोर पर खेतर भी दानसभा के अंदर में होना चाहिए कोचिए के राजास्तान में जो कहिने के कॉंग्रेस के माध्यम से बड़ा होना चाहिए था जो बड़ा नहीं हो पाया हैdir इसलिए अब बड़ी अमिद है और इसा उम्मीद के चलते लगातार हमने बाच्चित करने के कोशिश किया है तमाम जो बच्चिया है जो लड़किया है उनसे चर्चा करने की कोशिश की है उनके तमाम जो कोचिंग चलाने वाले जो सर है उनके तरफ से तमाम जो चर्चाम ने की है तो यहाँ से जो चीजे निकल कराई है तो आप कल पना करिए कि अगर बस पास है विधा है शेर करें और बेल आइकन की घंटी दवाना ना भूल